आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो, उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Hello everyone, यहाँ पर एक Question है Control of Reabsorption of Water in Kidney is done by Option 1 है Insulin, Option 2 है Vesopressin, Option 3 है Thyroxin and Option 4 है Estrogen तो क्या होता है कि जो Kidney में जो Water Reabsorption होता है Kidney में जो Water Reabsorption होता है वो Basically जो हॉर्मोन के वज़े से होता है That is known as Vesopressin Okay, that is known as Vesopressin यह Vesopressin हॉर्मोन के बारे में हम थोड़ा जान लेता है Vesopressin क्या है यह एक Peptide Based Hormone है First of all यह एक Peptide Based Hormone है Okay, यह कहां से निकलता है जो Hypothalamus में इसका Synthesis होता है और Pituitary Gland है वहां से Finally यह हमारे Body में निकलता है Okay, Pituitary Gland होता है वहां से यह निकलता है Vesopressin को हम कह सकता है Antiduretic Hormone यानि कि हम इसको कह सकता है ADH जो Arginine Vesopressin यानि कि AVP इस नाम पे भी जाना जाता है यह तो यह AVP का ना दो function है Okay, इसका दो function है First function जो है वह क्या होता है जब हमारे Body में Hypertonicity हो जाता है यानि कि हमारे Body में Hypertonicity का मतलब क्या होता है Hypertonicity का मतलब होता है जो Fluid में, जो Solutes होता है हो सोलीट बहुत जदा होते है intend on out of his Eli z k eleg मतलब हमारे जो ना प्लार्ज मां होते हमारे सल में जो59 होता है फ्लाज्मा से यह जो हूँ ह हैं इस तसस्य था होते हैं इसको हम कहते है Nam inspirikit है तो इस टाइम क्या होता है दिश्शाइम क्या करता है दो यह लिए खैंसे जो पनी री आप्सार्ब करता है लेकिन वह वोतर सौलीउट सूलीट फ्री वॉटर को री आप्सार्प करता है कि थी वहांगे जो fluid है वहाँ पे solute के जब particles बढ़ जाते हैं solute यानि की जो glucose होते हैं या फिर जो salts होते हैं इसको हम solutes कह रहे हैं तो इसका portion जब ज़्यादा हो जाता है तो वैसर प्रेसिन क्या करता है किडनी से solute free water को reabsorb करता है और ऐसे यह जो problem है hypertonicity की यह जो problem है इसको maintain करता है तो AVPA जो है इसका एक main function है reabsorption of water from kidney तो ऐसे यह maintain होता है हमारे body का solution का मतलब जो hypertonicity जो problem होता है वो ऐसे maintain हो जाता है और दूसरा काम क्या होता है इसका दूसरा और काम होता है वो होते है कि जो AVP molecule होते है मतलब AVP जो hormone होते है हमारे heart के जो arterioles होते हैं उसको ना constrict कर देता है उसको constrict कर देता है तो as a result कि क्या होता है हमारे heart के जो peripheral मतलब vascular resistance यह बढ़ जाता है vascular resistance जो होता है यह बढ़ जाता है तो उसे क्या होता है हमारे जो blood pressure होता है वो high हो जाता है उसे जो ultimate result जो होता है हमारे blood pressure जो होता है वो high हो जाता है तो यह AVP का दो main function है तो इस main function में से जो हमें यहां पे चाहिए that is reabsorption of water in kidney यह solute free water को kidney से reabsorb करते है to maintain the problem I mean hypertonicity का जो problem है इसको balance करने के लिए या maintain करने के लिए तो यहां पर हम option check करेंगे तो option 2 is the right one वैसो क्रेसिन इसके लिए responsible है और insulin क्या होता है insulin generally हमारे body में जो हमारे blood में जो glucose होता है उस glucose के जो amount होता है उसको control करता है थाइडॉक्सिन का काम क्या होता है थाइडॉक्सिन का काम होता है हमारे hum agreement हमारे हमारे just वेसा उप्रेसिन किड्नी में सॉल्यूट फ्री वाटर को रियाप्जब करने में मदद करते हैं थैंक्यू क्लासिक स्टुवल से लेके नीट आयाइटी जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक तस मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही राउनलोड करें डाउट नेटा या वाट्साप कीजिए अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर